दोस्तों ये देखिए डाबल पोल स्ट्रॉक्चर डाबल पोल डीटियर स्ट्रॉक्चर देखिए दोस्तों कितना सुन्दर है दिगने में बहुत ही अच्छा लग रहा है ये जो डाबल पोल है दोस्तों ये कॉंक्रीट का है और ये करीब करीब दोस्तों अब पकर लीजिए यह 11 मीटर का तो फूल है उसके उपर से एंगेल से और भी उचा किया गया है ठीक है ई हर देकर यह डिवी बॉक्स है और यह कि बीला कि फ्ली बीला है ऐस्रीके बीला है यह कि रहीं जाफ लोग देख रहे है कि बीला है त्रिफेस लाइन का के भीला है यह जो के भीला है उपर से आके देखिए उपर से आ रहा है ट्रास्फोर्मर से यह देखिए यह जो के भीला है के भीला है ओपर से आ रहा है ट्रास्फोर्मर से कोकर देखिए ट्रास्फोर्मर से रहा रहा है यह डिस्टिबिशन ट्रासफोर्मर है smrmDA is jogo कहता है कि से यह क्याब लएट नीचे है यह डिए बस dir यह प्रास्फार्मर से आरहा है यह डीबी बॉक्स में उसके बाद सरक दिबी पर ऊपर पर से यह सप्लाइप के लिए जा रहा है ठीक है यह 11 मीटर का कॉंक्रीट पॉल है यह देखिए कॉंक्रीट पॉल है आईसलेटर का है इसके जरीए सर्कुट को ब्रेक किया जाता है और यह सब एंगल है यह आंगल है यह यह और यह चैनल है यह जो चैनल है फिर जो चैनल है चैनल के उपर इस ट्रास्फॉर्मर को रखा गया है लुख गेर और लुख पूरा जनकारी आप लोगों देखने को मिल जाएंगे आज डावल पूल डीटियर स्ट्रक्चर में डावल पूल डीटियर स्ट्रक्चर में क्या क्या रहाता है पूरा आज मैं डीटियरल से अब लोगों बताऊंगा ठीक है और यह जो रॉट देख रहे हो यह रॉट मिट्टी के नीचे इस्टल किया गया है और यह है कि सिधा जो वायर है इसको इस्ट्रे रोट कहा जाता है कि इसके जरीए पोल को यह जो एलेक्ट्रिकल ने स्ट्रक्ट्डर इसको सीदा रखा जाता है यह स्ट्रेर रट के देंगे कि यहां पर देखे रहे हो यह जो थोरा हो जटारा से गहप है यहां पर यह dessus विशल में यु यवह भीक हुष थेक व्हूरू को कहा जाता है जब यह अट है जाता यह कट जाता है इसको फिर से जोरा जाता है और यह आइसोलेटर है यह उपर से सप्लाई आ रहा है यह नीचे से जा रहा है कनेक्शन यह आइसोलेटर का रोड है यह आइसोलेटर का रोड के जरीए सप्लाई को अलग किया जाता है मतलब एक सर्कृट से दूसरे लाइन को अलग किया जाता है मतलब कोई फॉल्ड आता है तो या कोई मेंटरिस का काम चलता है तो इसको अलग किया जाता है यह अलग पाढ़ हो गया और यह नीचे का अलग प उपरश्च देखिये, कैसा सप्लाय आरा है आईया सब इंसुलेटर है पीन इंसुलेटर एग दो थीन एग दो थीन एग दो थीन ये पीन इंसुलेटर है पूर्जाथ टोजाएं जब तोजाएं टोजाएं जबने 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 है अधान तर्फिर्व दिटियर श्ट्रक्टर में क्या क्या रहा है मैं आप लोगों को पूरा डिटल्स पे अज बताया देखिए 11 मीटर का कॉंक्रीट पोल है इसमें जो आप लोगों को दीख रहा है दो कॉंक्रीट पोल ये एक पोल और ये एक पोल और ये डिवी बॉक्स है यहाँ से सप्लाइड डिस्क्रिबिशन होता है पोल ये अिए सिर्फ वे पोल डिवी त। वสे ंलाईँ पुम्या से साय मोल पासली इसकता है खतो करह कान शथंग, ज हisen बादे कIES नमादे प्सक्लाइब हम आड़ां करो प्राट में मेरी फ्सकारी करें今 पwnक्लाब हमाम करने करा दो को खाया हम जाना थे साना थे कि 10 तहीं, प्सकार जाता करोला चामी साक्री करॉघग अ एक साना ला हम चनी कर दोकत करें दो से नहाच मे अब लोगों को और थोड़ा नजदिक जाके मैं दिखाने की कोशिश करता हूं यह DTR structure कैसा होता है यह देखिए यह GB box है यह GB है इसको GB कहा जाता है यह केविल है और यह electrical पोल है concrete का और यह stay rod है देखिए इसको stay rod कहा जाता है इसको देखिए निट्टिके नीचे इसको लगाया गा है इसको स्टेरोट कहा जाता है पोल को सीधा रखने के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है और यह आर्थिंग है आर्थिंग स्ट्रीब है कि स्टेरोट को भी दिखा दिया आप लोगों इसको पोल को सिधा रखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है ठीक है